आप हमारे पीछे देख सकते हैं कि यहाँ पर प्रेजडेंट अफ इंडिया अभी अभी सरनगर पहुंची है और यहाँ पर यह लाइव विजबल्स आप देख सकते हैं जो राजबाग से मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ से ही जो प्रेजडेंट अफ इंडिया है उनका गुजर हो रहा है और यहाँ पर थोड़ी देर पहले जो एरपोर्ट है वहाँ पर पहुंची थी और उसके बाद उनको यहाँ पर एलजी की तरफ से और उनके हमरा कहीं एक अपसरान जो है वो भी यहाँ पर मौजुद थे जो नोंने यहाँ पर प्रेजडेंट अफ इंड सेंटर में वो चीप गेस्ट होगी और उसके हमरा कहीं है कि हाँ पर अपसरान के अलावा एलजी भी शामिल होंगे यहाँ पर युनिवरस्टी में एक बड़ी फंक्शन जो तकरीब है वहाँ पर मौनकद होगी और उसके बाद यहाँ पर वो निकल कर बताय जाता है कि डल कि कल से हमने देखा कि सिक्यूर्टी के माकूल इंतिजामात किये गए थे और यहाँ पर युनिवरस्टी आफ कश्मीर के गेट के बाहर सोफिस्टिकेटिड वेपन्स लेकर जो आर्मड वीकल्स है वो रखी गई थी और कल हमने देखा कि स्कूटर और बाइक सवार्स को भी रोका जा रहा था और आज अगर देखेंगे तो यहाँ पर अभी अभी जो प्रेजिजन्ट आफ इंडिया है वो सिर्नगर पहुंची है लजी के हमरा कहीं एक अपसरान ने उनको यहाँ पर रसीव किया और यहाँ से निकल कर वो बादामी बाग कंटोन्मेंट गई है जहा यहाँ पर वो 20th कनवोकेशनल सेंटर का वो इफ्तिता करेगी यानि कि वो चीफ किस्ट भी वहाँ पर रहेगी और यहाँ पर सेंग्डू की तैदात में जो स्टूडन्स है उनमें सेटिफिकेट्स भी प्रेजिट आफ इंडिया डिस्टिबूट करेगी और उनको मेडल्स भी देगी और उसके बाद बताय जाता है कि शाम होते होते यहाँ पर डल में म्यूजिक एंड लाइट शो का भी वो हिस्सा रहेगी और उसके बाद बताय जाता है कि राजबोन में उनका डिनर होगा यह आज का दोरा है और कल बताय जाता है कि शाम के वकित यहाँ पर प्र सिर्दनगर से रवाना होके दिल्ली चली जाएगी फुर्दोसलाई जनानवानी जेके न्यूस ट्रडे सिर्दनगर